असलाम अलेकूम जी आप अभी उन्नी सफर पे लायू है जी लायू है क्या कहना चाहेंगे इस प्रोटेस्ट के बारे में जी हम यह इसके खिलाफ है और हम नहीं चाहते कि ऐसा कानून को फास हो और कानून हमारे पर थोपा जा रहा है जबर जस्ति हम इसके बिल्कुल पर बैठी है पांस दिन से आज हमारा धरने का आखरी दिन है अलात आला हमारी कोशिश को कामियाभी किते और यह जो धर्ना अंदोलन है यह सक्सेस करें यह कामियाभी दे और ऐसा कानून ना बनने लें आपका योगी की स्टेट्मेंट आया कि आदमी लोग जमाएं वह दर्ना परदर्शन में भेज रहें क्या कहेंगे आप ऐसा नहीं है आदमी लोग भी समें सपोर्ट कर रहें जब उन लोगों का सपोर्ट है तब ही तो और आप आ रहे हैं ना वह आदमी लोगों ने हमको दबा के नहीं रखा उन्होंने हमें खुली आजादी दिए कि आप प्रियाओ से खिलाप कि आज हम जुगें तो हर बर हम जुगें ऐसा नहीं कि हम लोग 3 तलाग के लिए जुगें हर बर हमको क्यों जुगा जा रहा है क्यूं हम ऐसा तनाइंसाफी के जा रही है हमारा भी कुछ इसलाम में जो रूल से हम वहीं फॉलो कर रहें हम जो हमारे इसलिए हम चाहते हैं कि यह सब प्रयागू ना हो और हम इसके जो चाहें वो और आज पास दिन सा में धरने पर बैटे हैं जाफर में इंशालला हमारी कोशिच जारी रहेंगे आगे और इन लोग ऐसा सोचते हैं कि मुस्लिम होड़ते स्रिफ घर में और बच्चे बालने में खाना बनाने में में मच्जूफ रहती हैं और इनको नॉलेज कुछ नहीं करके लेकिन इसा इनलों का सोचना गलत है और जितना तुछ लोग जो है मुस्लिम औरतों को दबानी की कोशिश कर रहे हैं यह ऐसा कुछ कह रहे हैं क्या कह दिए पुद्रत ने दिये उनको किया वो सबको निवट सकती है तो मोदी को, मिशा को सब को निपर स uniform हने अर यह जो इल्जाम्त लगा रहे हैं वो बिल्कुल गलत है और बूस्लिम ऑड़तेंक क्या करेंगी य。」 यह ने ही को पता चलेंगा हम जब करेंगे ना जब पता चलेंगा उन्हों को इंजाम लगा की ये काम को और उसको राजी करके रहेंगे एक्शली आपका जो सवाल है कि मुस्ली मौरत को दबाने की कोशिश की जा रही है न तो ये बिल्कुल गलत है 1400 साल पहले भी जो है मुस्ली मौरत मैदाने जंग में जाकर जखनियों को पानी पिलाती थी और जो है इनकी जो होसला वजाई करती थी सिपाईयों की तो आज अगर मुस्ली मौरत को दबा हुआ समझा जा रहा थी ये उनकी गलत फहिमी है बेशक मुस्ली मौरत परदे के अंदर है लेकिन वो दबीवी नहीं है और अभी था कहम बेदार नहीं हुए थे इसका ये मतलब नहीं था कि हम गाफिल थे हम जो है आज बेदार हुए है तो हमको अब तक ये लग रहा था कि कही न कई कुछ न कुछ सही है लेकिन आज हम मैसुस कर रहे है कि सब कुछ गलत है इसलिए हम पूरी तरह से बेदार है अलहम्दोलिल्ला और दूसरी चीज़ ये ये जो मुद्दे उठाय जा रहे है न य आजिदे लोगों का जहन भटकानी के लिए उठाय जा रहे है वरना असल मुद्दा जो है वे गरीबी आजने असल मुद्दा जो है वे तालीम का है असल मुद्दा आप देखेंगे आर्थिक मंदी मेहंगाई है और सबसे मेन चीज़ ये कि हिंडूस्तान में उरुत की बहुत हो भी दुनिया से चले गई है और जो देख रहे हैं कि जेलों में नौजवान बंद है जब वो छूट कर आता है तो पता चलता है कि वो बेगुना है तो ये हिंदुस्तान के ऐसे फैसले है तो ये इन सब जो है ये खामियों को छुपाने के लिए जो ऐसे ऐसे मुद् रखी होंगे लेकिन अब ये जो मसला है ये सन्विधान का है हमारे कॉंस्टिशन को बचाने का है हमारा कॉंस्टिशन हमको जान से प्यारा है हम आज तक उसकी इज़त करते हैं क्योंकि इसमें तमाम लोगों को बराबरी का हग दिया गया है इसमें धरम के आधार पर कोई बेदभाव नहीं किया गया था लेकिन आज ये लोग धरम के आधार पर बेदभाव कर रहे हैं यह हम हर्किस बरदाश नहीं करेंगे यह जुल्म है और एक जुल्म जो है वो कभी मुसलमान बरदाश नहीं करता हम जो है स्रफ हमारे लिए खड़े नहीं हुए है पूरे इन इनका जजबा बढ़ाने के लिए खड़े हुए है जरूर लेकिन हम पूरी इंसानियत के लिए खड़े है यह दर्द सपका है जी चोड़ी बच्चियों पर जुल्म हो रहा है बच्चिया कहा जाएंगी है ना बच्चे जब आवाज उनके माता पी तो आवाज उठाती है तो हम किसके पर जाके फरियाद करेंगे आप ही बताइए फिर हमको इसकी क्लब तो आवाज उठानी पड़ेंगी आज हम आवाज उठेंगे तो कब उठाएंगे फिर सुप्रीम कोड से भरोसा है वह तो हमेशा है क्योंकि हमारा सवीदान है उस पर भी हमें वरोसा है पूरी त हम बता नहीं सकते कि वो कोड़ भी क्या फैसलत करेंगी लेकिन उम्मीद करते है कि इन्साफ मिलेंगा उमीद जरूर करते हम कि अंसाफ पर नहींगा है लेकिन भरोसा तो अब हमको किसी पर नहीं है ये सरकार बहरोसा के लायक नहीं है आर इस सरकार से अभिक Dara kழ आए babys इंशाला, इंशाला, और जब तक हमको भरोसा नहीं मिलेंगा, इंशाला ये काम जारी रहेंगा, और जब तक हमको हग का फैसला नहीं मिलेंगा, तब तक हम लोग खामुश नहीं बैटने वाले, चाहे इसको महने लग जाये, साल लग जाये, हम यहीं पैदा हुए थे, यहीं जिन्दगी दियेंगे और यही मरेंगे इस मिट्टी में क्योंकि हमारे जो बुजरूग लोग है उन लोगों का खुन इस मिट्टी में बहा है तो हमारे बच्चे हम सम इस वतन से क्योंकि यह अल्ला का भी हुकुम है कि यह अल्ला की जमीन है और हमको अल्ला का भी हुकुम है कि हक का साथ देना चाहिए तो यह हक का साथ है और बेशक हम इस में इन्शालला जुरूर काम्याब होंगे यह हम सब लोगों को भरोसा है आज मोदी जी और अमिशा हमसे अमारी नागरिकता मांगते हैं पहले वो अपने और अपने बाप दादे की नागरिकता बताएं कभी जीस्टी लाते हैं कभी तीन तलाग का मसला लाते हैं किके किसी भी बहाने हमारे मुसल्मान बच्चों को जेलों में बंद करें अरे मोदी अपने छाइस पहले तुम मोडी जी ने अपनी वीवी को तो हख नहीं दिया तो हमारे मुसल्मान और तो किया तुम हख दोगो अपने अपने खांदान निए लिए जो बहन के घर उजारने को नगा यह तो कंसमामा से जादा बड़ा कंसमामा निकला इजो कहता भाई हो और ब बहन बोले थे ना बहन बोल के क्योंकि कोई क्योंकि मोदी जी अमेशा मीठी छुरी से हलाल कर रहे हैं और यह अगर कानून इननों वापस नहीं लिया तो बहुत जादा इनको बहुत जादा इनको सोचना पड़ेगा कि आज पूरी पब्लीक मुसल्मानी नहीं पूरी जंता रोड़ों पर आ गई तुम्हारे पूल पूरे खुल गए तुमने जो सर्वनाश किया देश का सारी वाते खुल गई और बाहर जाकर जुड़ बोलते हमारा हिंदुस्तान बहुत अमन हैं सुकून में यहां पर तुमने ऐसा इंतिशार कर दिया कि सारे लोगों के लेकि सब की आँखें खुल गई सबने बहुत बड़ी गलती की एक चाय बेचने वाले को इतनी बड़ी देश की जुम्हदारी दे दी जो काबिल रहता इसको उसी को दिया जद अनपड जाहिल को एक मिल गई तो वो क्या कदर जाने कुर्सी की और क्या कदर जाने देश को चलाने की बहुत बड़ी गलती हुई अब पूरी कौम आज जो जो जिसको कोई उसको कोई उसकी आउखाती नहीं तो इसको इतनी बड़ी कुरसी मिल गई एक मिसाल है उट के मूँ में जीरा रख देने वाली चीज हो गई अब मोदी जी अपनी आँखें खोले आज मुसलमानी नहीं सारी इंसानियत जो सवासो करोड जो इंदुस्तानी है वो सब समझ गए हैं और लोग तो ये भी कह रहें कि इसे दुबारा जो जीते हैं वो पूरी बेमानी से जीते हैं और आज जो अली गार और दिली में जो जो हुए जो बच्चों की जिन्दगें खराब होई ये आगे और वापस लेना पड़ेगा और जब तक कि हमारी दौल भाग खत्म नहीं होगी और हम सब एक हिंदू मुस्लिम से किसाई अब यह सोचे यह सारे जहां से हिंदुस्तान अच्छा लिखने वाला कौन है सब मुसल्मानों से फादा उठा लिया आज लाल किला जो है हमारा हम तुम तो जल जाओगे तो तुम्हारी राख भी नहीं पता चले जी हम तो हजारों साल गड़के भी मिट्टी से निकलेंगे